हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे किचन में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज की रेसिपी है ढाबा स्टाइल rohu fish Curry की। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, हमने एक किलो फ़िश ले लिया है, जिसे अच्छे से धो लिया है। तो सबसे पहले हम फ़िश को मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक, एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और साथ में दो चम्मच सरसों का तेल। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करके हम इसे ढक के 10 मिनट के लिए रख देंगे। हमने कुछ साबुत मसाला लिया है, जिसमें एक चम्मच धनिया, आधी चम्मच काली सरसों, एक चम्मच जीरा, दालचीनी का टुकड़ा, जावित्री, दो लाल मिर्च और एक बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची। आप मिर्च अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो सबसे पहले हम हल्का सा मसाला को रोस्ट करेंगे। तो कढ़ाई में हम सारे मसाला को डाल के इसे हल्का सा भूनते, भून लेंगे। तो इसे स्लो आंच पे दो मिनट तक भूनें। जब मसाला से अच्छी सी खुशबू आने लगे तो इसे निकाल दें। तो ये देखिए दो मिनट हो गया है, मसाला से अच्छी खुशबू भी आ रही है, तो हम इसे निकाल देते हैं। अब हम सेम कढ़ाई में दो चम्मच फिर से तेल डालेंगे। यहाँ पे हमने तीन बड़े साइज का प्याज ले लिया है, जिसे बड़े टुकड़ों में काटा है। दो टमाटर है, इसे भी बड़े टुकड़ों में काट लिया है। तो ये देखिए तेल गर्म हो गया, तो हम प्याज को डालेंगे और इसे एक मिनट तक फ्राई करेंगे। तो एक मिनट तक हो फ्राई कर लिया है, देखिए कलर चेंज हो गया। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे और ढक के हम इसे दो मिनट तक पकाएंगे ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो बस दो मिनट हो गया है, देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गया। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम फिर से तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे कढ़ाई में जब तेल गर्म हो जाए तो गैस को स्लो कर दें और धीरे धीरे से तेल में मछली को डालें, मछली को आराम से डालें। और जब ये एक साइड से दिखने लगे कि ये गोल्डन ब्राउन हो गया है तो दूसरी साइड से पलटा दीजिए। मछली को तुरंत ना पलटाएं, नहीं तो मछली टूट जाएगी। जब ये नीचे से दिखे कि गोल्डन ब्राउन हुआ है तभी पलटाएं। तो इसे दोनों साइड से अच्छा सा फ्राई कर लें। ये देखिए, अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारी मछली को हमने फ्राई कर लिया है। इधर हम, अब हम मसाला को पीसेंगे। तो मसाला हमारा ठंडा हो गया है। तो सबसे पहले हम सूखे मसाला को पीस लेते हैं। तो ये हल्का सा दरदरा हो जाए तो हम इसमें टमाटर और प्याज वाला जो हमने बना के रखा था वो डालेंगे और इसे भी पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, इसमें हमने एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट भी मिलाया था। अब हम बचे हुए तेल में एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो दूसरा तेल भी यूज कर सकते हैं। अब हमने जो पेस्ट बना के रखा था वो डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे। तो स्वाद के अनुसार नमक डालिए। नमक हमने फिश में भी डाला है तो उसी हिसाब से ग्रेवी में नमक डालिए। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक के हम इसे दो मिनट तक पकाएंगे। तो दो मिनट हो गया है, तो मसाला अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें ग्रेवी डालेंगे। तो आ, एक, एक कप हमने इसमें पानी डाला है। आप ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। और इसे ढक के फिर से हम इसमें एक उबाल आने देंगे। ये देखिए उबाल आ गया है। तो हम फ्राई किया हुआ फिश डालेंगे इसमें और इसे स्लो आंच पे पाँच मिनट तक पकाएंगे। तो बस पाँच मिनट हो गया। अब हम इसमें एक चम्मच fish masala और साथ में थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। तो बस fish Curry बनके तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.